सर्शिकाल मैं हारपनप्रीत को श्रीगरु नानिक तेवची दा 500 पंजामा परकाश पुरवार्या है जिस्ते वेचे बहुत जरूरी हो जानदा है कि श्रीगरु नानिक पाशा देविचार तरह दा विस्थार अते परचार चंगे तरीके दिनाल होवे अते इसमू लेके सिखां दी सिर मोर संस्ता स्टी पीसी अते पंजाब सरकार पूरी तरह दिनाल वचन बंधन हाली वेच पंजाब सरकार वलों इना समागमा दी एक रूप रेखा उलीकी गई है जिस दे वेच दस्तिया गया है कि एस सारे समागम चार नवंबर तो शुरू होणगे अते बारा नवंबर तक चलनगे आखिर इना समागमा दे वेच की की खास होवेगा केस तरीके दिनाल होवेगा उस सारा सी देखते हां साड़ी एस खास रिपोर्ट दे वेच शिरिगरू नानिक देवची ते पर कास पुरबनू समर्पेद बंजाब सरकारवलों शुरू किते गए एह समागम चार नवंबर नू सुल्तानपुर लोधी दी तर्थी तो शुरू होणगे अते फेर अगले देन पांच नवंबर नू ही सुल्तानपुर लोधी दी तर्थी ते ही एक खास पर दर्शनी लगेगी जिस्ते वेच हस्त खला अते उद जोकी को वस्तुमा जोकी शिरीगुरु नानिक देवजी नाल सबंदेत राख दिया हान उहना नू पेश कीता जावेगा चंडीगर विखे होणवाडा शेन वंबर दा खास विदान सबा शैशन ग्यारा वजे शुरू हो जावेगा एस दे वेच सिरफ ते सिरफ सारे दे सारे MPs वल्लों शिरीगुरु नानिक देवजी दे फल्सफे अते विचार तारा दी गालबात कीती जावी की हो सकदा है एस तो दुरान कुछ नवे प्रोग्राम अते योज नावावी उलीकियां जान जिन्ना दे सदका सरबतता पला हो सके साथ नवंबर नू चंडीगर विखे एक अंतरास्ट्री कानफरेंस दा उदगाटन होवेगा आठतरी नू गुरु नानिक देव जुनिवर्सिटी वेच नेशनल इंसिटूट आफ इंटरफेथ स्टाडीज दा उदगाटन कीता जावेगा आते एक नूर इंटरफेथ कन कलेव भी शुरू होवेगा आठतरी नू डेरा बाबा नानिक विखेवी खास प्रोग्रामा दी लड़ी शुरू हो जावेगी जो अगले तिन दिनां तक उसे तरह ही चलेगी देरा बाबा नानिक विखे स्वेर दे 9 वजे तो लेके शाम दे 10 वजे तक होण पाले सारे दे सारे प्रोग्राम एस परकार होण के जिन्ना वेच गुरु नानिक देव उत्शव digital museum display गुरु नानिक literature festival गुरु नानिक आर्ट festival इसतोई लावा वकवक पशावा देवेच गुरु नानिक कवीदर बार्वी कीता जावेगा टेरा पापा नानीक विखे होन पाले शाम दे प्रोग्रामा दी गल करी एतना शाम दे शेव जे गुरु नानीक थेटर फेस्टिवल शुरू कीता जावेगा अते इसती समपूरन ता गुरु नानीक फिलम फेस्टिवल दे नाल करीबन दस वजे होवेगी अठतरीक नूँ फेर तो चंडीगर विखे अंतर रास्टरी प्रेस कानफरेंस होवेगी जेस्ते विच गुरु नानिक देवजी दे फॉलस फेदीरी गल कीती जावेगी जिवी की मनुखी परसंता सद पावना अते शांती दे मोख विचार रखे जानगे हलाकि इना सारे समागमा देवेच दो मोख स्थान रहेंगे डेरा बबा नानिक जोकी गुर्दासपुर देवेच है शिरीगुरु नानिक देवजी दे नाल सबंदित है अते करतारपुर लंगे दा कामवी एसे ही अस्थान ते चल रहा है इस तो इलावा सुल्तानपुर पूर्थला विखे भी होणगे शे तरीक नू चंडीगड विखे होणवाला खास विदान सबा शैशन जो है अपने आप देवेच खेच दा कारन बढ़िया रहेगा जिसे वे सिरफ ते सिरफ शिरीगुरु नानिक देवजी दे फॉलसफे आते ओना दी विचारता रदी ही गल होएगी हाला के कतारपुल लांके दे लई कोई वी उद्गाटनी देन नहीं मिथ्या गया है पर फिर वी कैप्टन अमरिंदर सिंग हुरा ने ए गल आक दुत्ती होई है के 9 नवंबर नू ओहो अपने सारे MPs दे नाल और कोशतार्मिक आगवां दे नाल और पतरकार पा पाकिस्तान विखे लेके जानगे शिरीकत तारपुल साहिब दे दर्शना दे लई एस तो इलावा 9 नवंबर दे इना समागमा दे विच होर की की होएगा 12 तरीक तक होर की की होएगा देखते हां इस रिपोर्ट दे विच अगे 9 नवंबर दे दे पंजा पते पारत दे लई बहुत खास देन हो निबड़ेगा क्योंकि एस देन दे लई अनुमान है कि एस देन 9 वजे तो लेके 11 वजे तक करतारपुल लांगे दा उधकाटनी समारो चलेगा जो बिलकल जीरो लाइन दे अंतर रास्ट्री बाड़ते परार रहेगी जिस देवे सवेर दे 10 वजे तो लेके शाम दे 10 वजे तक गुरु नानिक लिट्रेचर फेस्टिवल गुरु नानिक आर्ट फेस्टिवल वाकवक पशावा दे विच गुरु नानिक अवी दरबार गुरु नानिक थेटर फेस्टिवल गुरु नानिक फिलम 10 नुवंबर नू कपूर्थला विखे होण वाड़ा समागम बहुत ही खास होवेगा एस समागम होवेगा इंदर कुमार गुजराल पंचाब टेक्निकल जुनिवर्सिटी दे गुरु नानिक देव आडिटोरियम देवेच इस देवेच श्रीगुरु नानिक देवची दे 505 परकाश पूरपनू समर्पत पंचाब सरकार 505 ऐसियां पर मोक शक्षितानू सनमानित करीगी जिनना ने समाज देवेच कल्यान कारी तरीके दे नाल अपना योगदान पाया है 11 नुवंबर नू सुल्तानपूर लोती दी 50 तरती ते श्रीगुरु नानिक देवची दी विचार तारानू समर्पत कवी दरबार करवाया चावेगा जिसे उपरंद मल्टी मीडिया लाइट एंड सौंड शो अते लाइट एंड सौंड पंडाल संतां दी खेच दा खास कारण बनेंगे अते बाकी देश मागम उसे तरहीं देरा बाबा नानिक विखे यारी रैंगे गुरु नानिक लिटरेचर फेस्टीवल, गुरु नानिक आर्ट फेस्टीवल, वक वक पार्ती पशामा वेच गुरु नानिक कवी दरबार, गुरु नानिक थेटर फेस्टीवल, अती गुरु नानिक फिलम फेस्टीवल इस सारे फेस्टिवल जो होनगे इना दिवेच गुरु नानिक देव जी दी विचार तारानू वक्रे वक्रे तरीक्या राही संगतां दे सनमुख रख्या जावेगा उमीद है कि इस सारे दे सारे जो शोज हान संगतां दे लेई खास केच दा कारण बने रहने गे बारा नवंबर दा श्रीगुरु नानिक देव जी दे परकाश पुरप दा पागाँ पर्या देन पंजाब सरकार वलों सुल्तान पुर लोती दी पावन तर्थी ते मनाया जावेगा जेस्ते वेच श्रीगुरु नानिक देवजी दे 555 परकाश पुरवनू समर्पित मोख समागमा दी शुरुआत हो जावेगी अत्य पूरा दिन एस अस्थान ते ही सारे समागम होणके एत हन ओ सारे समागम जो श्रीगुरु नानिक देवजी दे 555 परकाश पुरवनू समर्पित चार नुवंबर तो बारा नुवंबर तक उलिके गए हान एस तो इलावा बारा नुवंबर तो बाद भी पंचाब सरकार बहुत सारे सममेलन अते समागम अंतरास्टी नगर कीरतन इना सारे अंदा पर बंद करेगी वकरे वकरे राजजान देवेचे इस तरह न देश समागम करवाए जानगे तांके शिरीगुरू नानिक देवजी दी विचार तारानु होर विस्थार दिता जा सके हलाकि SGPCV एस देवेच उना दी पागीदा रहेगी पर पिछले कोज समय तक जो असी देखिया है कि दोहां तिरान देवेच बनाई गई तालमेल कमेटी कोई बहुता वदिया तालमेल दोहां देवेच नहीं बनाके चली पर फिर भी होन शिरीगुरू नानिक देवजी दा परकाश पुरो बहुत नेडे आ रहे है इस लएगी दोहां तिरानों इकठे हो जाना चाहिदा है क्योंकि शिरीगुरू नानिक देवजी दे फलसफे दी जो दोसी गाल कर दे हां तो सबतों पहली कल ही एक ता अते संजी बालता दी है इस करके जेकर इस चीजनों असी ग्राउंड लेवल तो ही अपने उते लागो कर लेने हां ता मेरे ख्याल देना शिरीगुरू नानिक देवजी दी विचार तारादा विस्थार अते ओस्दा पर चारवपधिया तरीके देनाल कीता जा सकता है इस रिपोर्ट देविच फिलहाल इना ही मेनू देओ इजाजत तन्वाद